नमस्कार स्टूडेंट्स, शिक्षा कोचिंग सीहोर की ऑनलाइन क्लासेस में मैं श्याम ठाकुर एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज से ट्वेल्थ बायोलॉजी का चैप्टर नंबर सेकंड स्टार्ट होने जा रहा है, जिसका नाम है पुष्पीय पौधों में जनन। स्टूडेंट्स, चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा पुष्प के बारे में जान लें। पुष्प क्या होता है? पुष्प पौधे का अति महत्वपूर्ण भाग होता है जो जनन अंगों को धारण करता है। इसे पौधे का जनन अंग भी कहते हैं। पुष्प वास्तव में प्रारोह का परिवर्तित रूप होता है। प्रारोह परिवर्तित होकर पुष्प का निर्माण करती है। पुष्प की संरचना देखने पर सबसे पहले इसमें हमें एक डंठल जैसी आकृति दिखाई देती है। इस डंठल जैसी आकृति को हम पुष्पवृंत कहते हैं। इसी डंठल की सहायता से पुष्प जो होता है पौधे से जुड़ा होता है। कुछ पुष्प ऐसे भी होते हैं जिनमें पुष्पवृंत नहीं होता है। अब जिन पुष्पों में पुष्पवृंत होता है उन्हें हम कहते हैं सावृंत पुष्प। इसके अलावा आप देख सकते हैं पुष्पवृंत के ऊपर का भाग चौड़ा है, जिसे थैलेमस या हिंदी में पुष्पासन के नाम से जाना जाता है। एक पुष्प के समस्त भाग थैलेमस के द्वारा ही जुड़े होते हैं। स्टूडेंट्स, हमारी हेडिंग है प्रारूपी पुष्प की संरचना। हम जब एक प्रारूपी पुष्प की संरचना देखते हैं तो इसमें हमें चार भाग दिखाई देते हैं। नंबर एक बाह्य दलपुंज, नंबर दो दलपुंज, नंबर तीन पुमंग और नंबर चार जायांग। नंबर चार जायांग। ये चार भाग जो होते हैं, चारों के चारों भाग जो होते हैं पुष्पासन से जुड़े होते हैं। एक एक करके हम इन चारों भागों का अध्ययन करेंगे और इनके कार्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहला भाग आता है बाह्य दलपुंज या कैलिक्स। तो स्टूडेंट्स, पुष्प के पुष्पासन पर पाए जाने वाले पहले चक्र को बाह्य दलपुंज या कैलिक्स कहते हैं। इनकी संख्या एक से अधिक होती है, तो एक सदस्य को सेपल या बाह्य दल कहते हैं। चूंकि पुष्प में सबसे बाहर की ओर होते हैं, आपने देखा होगा पुष्प खिलने से पहले एक हरे रंग की संरचना में बंद होता है, उसी को हम बाह्य दल कहते हैं। जब पुष्प खिल जाता है तो पत्ती समान रचना में अपने को बाह्य दल दिखाई देते हैं। जो सेपल होते हैं, जो बाह्य दलपुंज होते हैं, ये हरे रंग के होते हैं तथा कार्य क्या है इनका, ये कलिका अवस्था में पुष्प की सुरक्षा का कार्य करते हैं। इसके साथ ही इनका एक कार्य और भी होता है, चूंकि ये हरे रंग के होते हैं तो ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में भी भाग लेते हैं।
हमने बाह्य दलपुंज के बारे में पढ़ा कि पुष्प के पुष्पासन पर पाए जाने वाले पहले चक्र को बाह्य दलपुंज या कैलिक्स कहते हैं। इसके एक सदस्य को बाह्य दल या सेपल कहते हैं। ये हरे रंग के होते हैं तथा ये कलिका अवस्था में पुष्प की सुरक्षा कार्य करते हैं। चूंकि ये हरे रंग के होते हैं तथा इसलिए ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया में भी भाग लेते हैं। दूसरा चक्र आता है दलपुंज या कोरोला। स्टूडेंट्स, पुष्प के पुष्पासन पर पाए जाने वाले दूसरे चक्र को दलपुंज या कोरोला कहते हैं। हम सभी ने पुष्प देखा है। पुष्प में जो पंखुड़ियाँ होती है, रंग बिरंगी लाल पीली नीली रंग की जो पंखुड़ियाँ होती है, उन्हीं को हम दल कहते हैं। स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने बताया कि ये पुष्पासन के दूसरे चक्र पर होता है, तो पुष्प के पुष्पासन पर पाए जाने वाले दूसरे चक्र को दलपुंज या कोरोला कहते हैं। इनकी संख्या भी एक से अधिक होती है, तब एक सदस्य को हम दल या पेटल कहते हैं। ये रंग बिरंगे होते हैं, सुगंधित होते हैं तथा मकरंद युक्त होते हैं। अब इनका क्या कार्य होता है एक पौधे में? तो ये परागण की क्रिया के लिए कीटों को आकर्षित करने का कार्य करते हैं। स्टूडेंट्स, एक बार और, पुष्प के पुष्पासन पर पाए जाने वाले दूसरे चक्र को हम दलपुंज या कोरोला कहते हैं। इसके एक सदस्य को दल या पेटल कहा जाता है। ये रंग बिरंगे होते हैं, इसके साथ ये सुगंधित होते हैं, मकरंद युक्त होते हैं, जो कीटों को परागण की क्रिया के लिए आकर्षित करते हैं। ये दोनों बाह्य दलपुंज और दलपुंज जो होते हैं, इनको हम सहायक अंग भी कहते हैं। अब नंबर आता है तीसरे चक्र का, पुमंग या एंड्रोसियम। स्टूडेंट्स, पुष्प का जो तीसरा चक्र होता है, पुष्प के पुष्पासन पर पाए जाने वाला तीसरा चक्र जो होता है, उसे हम पुमंग या एंड्रोसियम कहते हैं। ये पुष्प का नर जनन अंग होता है। आप चित्र में देख सकते हैं कि एक डंठलनुमा आकृति है जो आगे जाकर एक चौड़ी संरचना से जुड़ी होती है, चौड़ी संरचना से जुड़ी होती है। यहाँ पर जो पुमंग होते हैं इनकी संख्या भी एक से अधिक होती है, तब इसके एक सदस्य को हम पुंकेसर के नाम से जानते हैं, जो दो भागों से मिलकर बना होता है। नीचे के डंठलनुमा भाग को हम पुतंतु कहते हैं और ऊपर के चौड़े भाग को परागकोश कहते हैं। परागकोश के अंदर पराग कणों का निर्माण होता है। परागकोश के अंदर पराग कणों का निर्माण होता है। स्टूडेंट्स, जिस प्रकार जीवों में नरयुग्मक होते हैं, ऐसे ही पौधों में परागकण को हम नरयुग्मक कह सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो परागकोश होता है वो परागकणों का निर्माण करता है। चौथा और अंतिम चक्र है जायांग या गायनेशियम। पुष्प के पुष्पासन पर पाए जाने वाले चौथे चक्र को जायांग या गायनेशियम कहते हैं। यह पुष्प का अति महत्वपूर्ण और अंतिम चक्र है।
ये भी संख्या में एक से अधिक होते हैं, तब इनके एक सदस्य को हम स्त्री केसर के नाम से जानते हैं। यह तीन भागों से मिलकर बना होता है। आप देख सकते हैं चित्र में सबसे मध्य भाग में जो आपको संरचना दिखाई दे रही है, ये पुष्प का मादा जनन अंग है, जो तीन भागों से मिलकर बना होता है। सबसे ऊपर वाला भाग वर्तिकाग्र कहलाता है। पुष्प में जो परागण की क्रिया होती है, उस क्रिया में जो वर्तिकाग्र होते हैं, ये पराग कणों को ग्रहण करने का कार्य करते हैं। परागण की क्रिया में जो वर्तिकाग्र होते हैं, पराग कणों को ग्रहण करने का कार्य करते हैं। दूसरा भाग है वर्तिका, मध्य वाला भाग वर्तिका कहलाता है। तीसरा सबसे नीचे वाला जो फूला हुआ भाग है, इसे अंडाशय कहते हैं। अंडाशय किसी भी पुष्प का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है। क्यों? क्योंकि अंडाशय के अंदर जो बीजांड होते हैं उनसे बीज का निर्माण होता है तथा जो अंडाशय होता है वह स्वयं फल में परिवर्तित हो जाता है। हम कह सकते हैं कि एक पुष्प में जो अंडाशय होता है वो फल बनाता है और बीजांड से बीज का निर्माण होता है। एग्जाम में वन वर्ड में क्वेश्चन भी आते हैं कि बीज का निर्माण किससे होता है? बीजांड से। बीजांड एक संरचना से जुड़े होते हैं जिसको हम प्लेसेंटा कहते हैं। और फल का निर्माण किससे होता है? अंडाशय से। जो पूरा का पूरा अंडाशय है ये फल में परिवर्तित हो जाता है। हमने चार भाग पढ़े। चार भाग में पहले भाग का कार्य है पुष्प की सुरक्षा करना कलिका अवस्था में, दूसरा भाग कीटों को आकर्षित करता है, तीसरे भाग में परागकणों का निर्माण होता है, चौथा भाग जो महत्वपूर्ण है जिसमें अंडा से फल बनाता है और बीजांड से बीज बनता है निषेचन के बाद। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हमने पुष्प की संरचना का अध्ययन किया। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नई उमंग के साथ, एक नई सोच के साथ। लगातार वीडियो देखकर अपनी स्टडी आप जारी रखें। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।